चलिए भाई, जो जिस टाइम देख रहा हो, good morning, good evening, good afternoon, उसी हिसाब से मान लेना। शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन इससे पहले मैं बता दूं आज की वीडियो का हमारे जो टॉपिक्स होने वाले हैं, आज की वीडियो कवर क्या क्या। तो जो 10 जनवरी का हमारा ऑल शिफ्ट का एग्जाम हुआ था भैया, उसके साथ मतलब जितनी भी ऑल शिफ्ट हुई थी 10 जनवरी को, चारों की चारों जो शिफ्ट हैं, इन शिफ्ट में आए हुए सभी क्वेश्चंस को हम कवर करने वाले हैं। अंदाजा लगाते चले आगे के एग्जाम्स जो होने वाले हैं आगे की शिफ्ट के, इनमें एग्जामिनर क्या क्या पूछ सकता है। और ये सेशन जो है हमारा हर दिन हुआ करेगा और जब तक ये SSC GD का एग्जाम चलेगा तब तक ये सेशन हमारा रोज होगा, जिसमें हम पूरे दिन के GS के सवालों का अध्ययन करेंगे और कोशिश करेंगे पता लगाने की आगे क्या आएगा। तो जो सबसे पहला सवाल आया भैया, भारत का प्रथम बजट किसने पेश किया था, इससे जुड़ा हुआ आया। और जो प्रथम बजट है वो 26 नवंबर 1947 को पेश करा गया था और इसे पेश करा था RK Shanmukh Chetty जी ने। ठीक है, ये स्वतंत्र भारत के पहले केंद्रीय बजट पेश करा गया था। और RK Shanmukh Shetty जी जो हैं ये शेट्टी कह रहा हूँ, सॉरी एवरीवन, शेट्टी जो है 1947 से लेकर के 1949 तक भारत के पहले वित्त मंत्री रहे हैं आज़ाद भारत। नेक्स्ट की बात करें तो भैया व्हीलर द्वीप जो है ये कहाँ पर स्थित है, क्वेश्चन आया था सीधा सीधा, तो याद रखना उड़ीसा के अंदर स्थित है। लेकिन इसमें जो क्रक्स बैठता है, जो नई मजेदार बात यह है भैया कि ये जो व्हीलर द्वीप है इसका नाम बदलकर APJ Abdul Kalam द्वीप कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? APJ Abdul Kalam द्वीप कर दिया गया है। और ये भद्रक जिले के अंदर है, उड़ीसा के। कौन से जिले के अंदर? भद्रक जिला उड़ीसा का। 2018 में भारत की जीडीपी क्या थी? 2018 में भारत की ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी क्या थी? तो याद रखना भैया 17-18 में 7.2% थी। कितनी? 7.2% थी वृद्धि। और भैया 18-19 में अर्थव्यवस्था में 6.8% दर से वृद्धि जो है वो बढ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे चलेंगे, एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो सीधा सा आंसर है एड्स दिवस जो है वो 1 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार का जो एड्स दिवस है भैया, इसकी थीम जो थी इक्वलाइजर थीम थी। और इक्वलाइजर जो है ये स्लोगन है कॉल टू एक्शन का। कॉल टू एक्शन का मतलब क्या कि भैया हमें एक्शन लेना होगा इस बात के ऊपर, इस चीज को कॉल टू एक्शन को आगे समझेंगे। आगे क्यों समझेंगे? आज एक और क्वेश्चन आ रखा है और इसके अंदर जो हमारा एड्स दिवस है इसकी थीम क्या है, इसकी थीम क्या है ये पूछ रखी है। यानी कि जो दिवस है, हाँ जी, तो याद इससे क्या आप क्या रखेंगे, जो दिवस है चाहे वो राष्ट्रीय हो चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय हो, ये सब के सब क्या है, इंपॉर्टेंट है, इनसे सवाल पूछ सकता है। दिवस में याद क्या क्या रखना है, दिवस की डेट याद रखनी है, किस दिन मनाया जाता है, ठीक है, ये याद रखना है कि भैया इसकी थीम क्या थी। और अगर हो सके तो ये भी याद रख लेना कब से मनाया जाता है। क्या याद रख लेना कि कब से मनाया जाता है, ये याद रख लेना। दिवस जो है वो पूरे हो गए और गारंटीड कह रहा हूँ एक शिफ्ट छोड़ के एक शिफ्ट में दिवस से क्वेश्चन जरूर आएगा, गारंटीड। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान कौन से मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किए जाते हैं? बच्चों ने इस क्वेश्चन ज्यादा गलती करी है और गलती क्या करी है मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स ने, ये नहीं पढ़ना भूल गए। वैसे मैंने ब्लैक कलर का जो बच्चों ने बताया बात, क्वेश्चन क्या बन गया इससे? क्वेश्चन ये बन गया कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान कौन से मौलिक अधिकार निलंबित किए जाते हैं। गलत लगा क्या होगे, ठीक है, या क्वेश्चन गलत सोच के छोड़ के आ जाओगे। तो याद रखना निलंबित नहीं करे जाते अनुच्छेद 20 और 21, ठीक है, मौलिक अधिकार के। और इनको जो संरक्षण है संविधान का अनुच्छेद 359 देता है इमरजेंसीज में। देश के अंदर इमरजेंसीज तरीके की हैं, देश के अंदर इमरजेंसीज आपकी 3 तरीके की, ठीक है। अनुच्छेद 352 के अधीन आपातकाल की घोषणा करी जाती है। और भैया हिंदुस्तान के अंदर सबसे बड़ा जो लंबा आपातकाल है वो 25 जून 1975 से लेकर के 21 मार्च 1977 तक लगा है। 21 महीने की अवधि का आपातकाल था और राष्ट्रपति इस समय थे जिन्होंने घोषणा करी थी फर्रुखुद्दीन अली अहमद। और पीएम कौन थी? हमारी प्यारी इंदिरा गांधी, इनका नाम हम सब लोग जानते भी, ठीक है। असैसिनेशन हुआ था इनका। नीली क्रांति किससे जुड़ी है? नीली क्रांति, अच्छा जो क्रांतियां हैं ये आ सकती है, नीली क्रांति, गोल्ड, साथ ही साथ गोल्डन क्रांति, सफेद क्रांति, हरित क्रांति, ये किस है याद कर लेना। नीली क्रांति जो है ये मेनली मत्स्य उत्पादन यानी कि मछली के उत्पादन से जुड़ी है और ये 7वीं पंचवर्षीय योजना में शुरू करी गई थी जो कि 1985 से 1990 तक चली। और सरकार ने जो है fish farmers development agency FFDA जो है वो प्रायोजित की थी इसी दौरान। 8वीं जो पंचवर्षीय योजना है उसमें भी मत्स्य पालन के लिए काम करा गया है और ये चली है वर्ष 1992 से लेकर 97 तक। आगे चलते हैं, लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? लोकसभा का फिलहाल में अध्यक्ष कौन है पूछा है, तो भैया ये तो सिंपल सी बात है कि श्री ओम बिरला जी जो है वो लोकसभा के अभी के अध्यक्ष हैं। अब लेकिन इसके साथ साथ ही और एक दो इंपॉर्टेंट चीजें हो जाएंगी, जैसे कहाँ से जुड़ा है लोकसभा का अध्यक्ष भैया? आर्टिकल 94 से। 27 अगस्त 2022 को इन्होंने शपथ ली थी और 1921 में हिंदुस्तान के अंदर लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद आया था। बस उस टाइम पर इस पद को प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के नाम से जाना जाता था, अध्यक्ष उपाध्यक्ष। आया कहाँ से था? भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत, और इस अधिनियम को माने मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहा जाता है, ठीक है जी, ये भी याद रखना 1919 वाले। और डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो सेक्शन 7 और 8 में बताई गई है people's representation of people's act में, किसकी? लोकसभा अध्यक्ष की। आगे चले, चलो हाँ जी, पीला ग्रह किसे कहा जाता है, यानी कि येलो प्लेनेट किसे कहा जाता है? तो सिंपल सा आंसर है शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह के बारे में बात करें तो इसका भैया जो तापमान है अधिक रहे है और वह ग्रीन हाउस प्रभाव लगातार चलता रहता है। वहाँ क्या होता है भैया, ग्रीन हाउस प्रभाव जो है वो कंटिन्यूअसली चलता रहता है, यानी कि गर्मी जो है बढ़ती रहती है। सल्फ्यूरिक अम्ल जो है इसके कारण से ऊपर से इस ग्रह का कोर ठोस नहीं है, यानी कि ऊपर से ये ग्रह ठोस नहीं है। कौन सा ग्रह? शुक्र ग्रह जो है वो ठोस नहीं है, परंतु हब्बल दूरबीन से देखने पर यह ग्रह हल्का ब्राउन दिखाई देता है। जो हबल दूरबीन है इससे देखने पर, अंतरिक्ष में लगी हुई है टेलीस्कोप, इससे देखने पर यह ग्रह जो है ब्राउन दिखाई देता है, जैसे कि मिट्टी हो, लेकिन इसका सतह जो है वो कठोर नहीं है, याद रखना।
अगला क्वेश्चन भाई, भगवान बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो याद रखना सारनाथ के अंदर दिया था। किसने? भगवान बुद्ध ने प्रथम उपदेश। भगवान बुद्ध के अंदर जीवन के अंदर जो एसएससी और कुछ सवाल पूछ सकता है, ट्रिक हो सकते हैं भैया। भगवान बुद्ध के जीवन के अंदर कुछ चिन्ह है, क्या है? कुछ चिन्ह है भगवान बुद्ध के। इन चिन्हों के बारे में बता दूं। भगवान बुद्ध का जब जन्म हुआ भैया, तो भगवान बुद्ध के जन्म को एक चिन्ह दिया गया है, जिस क्या कहते हैं? कमल का फूल। यानी कि भगवान बुद्ध का जन्म जो है वो कमल का फूल करता है। फिर जब इन्होंने गृह त्याग करा, क्या भैया इन्होंने क्या करा? घर को त्याग दिया। तो गृह त्याग को इनका सिंबल क्या है? घोड़ा। क्या है सिंबल? घोड़ा, गृह त्याग का। फिर इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। फिर इन्हें किसकी प्राप्ति हुई? ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो जो ज्ञान प्राप्ति है, ज्ञान प्राप्ति का जो सिंबल है या ज्ञान प्राप्ति का जो चिन्ह है वो है पीपल का पेड़। क्या है? पीपल का पेड़। पीपल का पेड़ है भैया। इसके बाद इन्होंने क्या करा? अपना पहला उपदेश दिया, ठीक है। और एंड में जाकर के क्या करा है भगवान बुद्ध ने? उपदेश देने के बाद एंड में हुई है इनकी मृत्यु, ठीक है। तो ये पांच सिंबल बनते हैं। दोबारा एंड से शुरू कर लेते हैं भैया। तो जो इनकी मृत्यु हुई है, भगवान बुद्ध की जो मृत्यु हुई है, भगवान बुद्ध की मृत्यु का सिंबल है स्तूप। स्तूप क्यों है? क्योंकि स्तूप के अंदर ही अस्थियां रखी गई। और भगवान बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ, ज्ञान प्राप्ति का चिन्ह क्या है? ज्ञान प्राप्ति का चिन्ह है भगवान का चक्र। चक्र क्यों भैया? भगवान बुद्ध के अनुसार जो ज्ञान है वो सही दिशा क्या है? मान लो सही दिशा ये है ज्ञान के घूम, लेकिन इनके अनुसार ज्ञान क्या है? गलत दिशा में घूम रहा था। तभी तो नया धर्म बनाया, तभी तो एक नई विचारधारा रखी, तो इसे हटाना पड़ेगा। तो जब इन्होंने नई विचारधारा बनाई और उसका पहला उपदेश दिया, तो इन्होंने धर्म के चक्र को सही दिशा में घुमा दिया, जो कि ये वाली दिशा थी। अब इसलिए इन्होंने क्या करा? धर्म के चक्र का परिवर्तन करा। तो धर्म चक्र परिवर्तन, चक्र से याद रखना, उपदेश देने का चक्र है। और मृत्यु का क्या है? मृत्यु का है स्तूप, ठीक है। इन कार्य भी हैं जैसे घर को त्यागना, ज्ञान लेना भैया, ठीक है। चक्र हो गया किसका? धर्म चक्र परिवर्तन का। और अच्छा कुछ नाम भी है, नाम क्या है? जैसे गृह त्याग हो गया, जब ज्ञान की प्राप्ति हुई तो महात्मा बुद्ध को क्या प्राप्त हुआ? निर्वाण प्राप्त हुआ, जिसे आप लोग आज के टाइम पर निर्वाणा कहते हो। उपदेश दिया तो भगवान बुद्ध ने क्या करा? धर्म चक्र परिवर्तन करा। और मृत्यु हुई तो क्या हुआ भैया? महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण हुआ। महापरिनिर्वाण से याद रखना कि जब महात्मा बुद्ध को मोक्ष प्राप्त हुआ तो उस चीज को क्या कहा गया? महापरिनिर्वाण। चलिए आगे, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डीआरडीओ डिफेंस, हाँ जी, फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation, ठीक है। हमारी डिफेंस की जितनी टेक्नोलॉजी है उन्हें डेवलप करती है डीआरडीओ। इसके जो इस वक्त अध्यक्ष हैं भैया कौन है? समीर वी कमात है। कौन है? डॉक्टर समीर वी कमात है। 26 अगस्त 2022 को बने हैं भैया इसके अध्यक्ष। और इसकी जो फॉर्मेशन है डीआरडीओ की 1958 में हुई थी, अब से करीबन 65 साल पहले। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो डीआरडीओ कहाँ है भैया? भवन जो हेडक्वार्टर है वो है डीआरडीओ भवन, कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली के अंदर स्थित है। और मोटो की बात करें, मोटो यानी कि जो इनका मोटो है कहें तो मतलब उद्देश्य है, जहाँ उद्देश्य जो है इनका वो है strength origin is in science, यानी कि ताकत का जो उदय है वो साइंस से होता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन है? अब देखो यहाँ से समझ गए, जो ये दो धर्म है भैया, कौन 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 से दो धर्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ये दोनों धर्म हो गए इंपॉर्टेंट। साथ ही साथ ये इंपॉर्टेंट हो गए और एंशिएंट इंडिया इंपॉर्टेंट हो गए। इसके अंदर एक तो धर्म इंपॉर्टेंट हो गए, साथ ही साथ क्या इंपॉर्टेंट हो गया, वैदिक काल, और इसके साथ साथ हड़प्पा जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इन्हें पढ़ के जाना, इनमें सवाल सीधे सीधे फंसते हैं। ठीक है, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन थे भैया? अंतिम तीर्थंकर पहले तो बता दूं तीर्थंकर कुल कितने थे। कुल तीर्थंकर की बात करी जाए तो कुल हैं 24। कितने हैं कुल तीर्थंकर भैया? कुल तीर्थंकर हैं 24। इनमें से अंतिम कौन है? अंतिम है महावीर स्वामी जी। क्या भैया? और पहले कौन है? पहले है ऋषभ देव जी। कौन है पहले? ऋषभ देव जी। ऋषभ देव जी पहले हैं, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया, पेरियार बांध जो है, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पेरियार बांध कौन सी नदी पर स्थित है? पेरियार बांध कौन सी नदी पर स्थित है? लेकिन पहले पेरियार के बारे में दो चार बातें देख लो। पेरियार डैम जो है ये 123 साल पुराना डैम है और भैया ये मल्लो पेरियार बांध केरल के इडुक्की जिले में मल्यायार और पेरियार नदी के संगम पर स्थित है, यानी कि संगम पर स्थित है। पहली तो होगी पेरियार नदी और मुल्लायार नदी। ठीक है, इन दोनों नदियों के नाम याद रखना। लंबाई जो है भैया इस डैम की लंबाई, अच्छा बहुत पुराना डैम है, लंबाई है 385 मीटर है, 53.68 मीटर डैम की अभी के टाइम पर। हाँ जी, यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? अच्छा एक चीज़ और देखना यहाँ पर, या तो इसे पेरियार बांध भी कहा जा सकता है या फिर भैया मुल्ला पेरियार डैम भी कहा जा सकता है। कौन सा? मुल्ला पेरियार डैम भी कहा जा सकता है, बांध भी कहा जा सकता है। यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? देखो ये आ गया करंट अफेयर्स का सवाल, वो भी वर्ल्ड में से। कौन है भैया? जेलेंस्की है। कौन है? जेलेंस्की है इस वक्त। और कैपिटल क्या है? कीव है। क्या की कैपिटल? मॉस्को। अच्छा जितने भी राष्ट्र हैं, क्या भैया राष्ट्र हैं, इन सभी की कैपिटल, ठीक है, प्लस इनकी करेंसी, ये याद करके चले जाना। ठीक है, जैसे चाइना की येन, ये सब याद करके चले जाना। कैपिटल कीव है, करेंसी क्या है? यूक्रेनियन हरियन वीनिया। Prime minister कौन है? अच्छा ये तो हो गए राष्ट्रपति। प्राइम मिनिस्टर कौन है? डेनियस। कौन है? प्राइम मिनिस्टर है डेनियस। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया, श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है? प्रधानमंत्री कौन है भैया? दिनेश गुणवर्धन। कौन है? दिनेश गुणवर्धन। कार्यकाल क्या है? 2022 में इनका कार्यकाल शुरू हुआ है प्रधानमंत्री के तौर पर। पार्टी कौन सी है? श्रीलंका। अच्छा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दो इसे। राजधानी क्या है भैया? कोलंबो है और श्री जयवर्धनेपुरम कोत्तले है। अध्यक्ष क्या है भैया? अध्यक्ष कौन है? रानिल विक्रमसिंघे, यानी कि राष्ट्रपति। मुद्रा श्रीलंकाई रुपया और आधिकारिक भाषाएं जो है श्रीलंका की वो सिंहाली और तमिल है।
2000 के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? अच्छा, 2000 के नोट पर किसके होते हैं भैया? 2000 के नोट पर होते हैं भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के। और जो 1 रुपये का नोट होता है इसके ऊपर होते हैं finance. 46 millimetre into 146 millimetre note का साइज है और मेजेंटा रंग का ये नोट है। और इसके पीछे महात्मा गांधी, अशोक स्तंभ जो है ये दोनों बने हुए हैं, महात्मा गांधी और हम दोनों इसके पीछे। एक क्वेश्चन 50 रुपए के नोट आज के पेपर से भी कराएंगे। ICC player of the decade award 2022 male के लिए किसे मिला है? अब ये सिर्फ मेल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आईसीसी के और भी बहुत सारे अवार्ड हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। 20 का सॉरी, ये दिसंबर 28 2020 को दिए गए थे। रेचल हेहो फ्लिंट जो है इन्हें बेस्ट फीमेल प्लेयर का मिला है और सर ग्रेफील्ड सोबर्स को मेल का मिला है। तो ग्रेफील्ड सोबर्स को मेल का मिला है। क्वेश्चन हो गया, अब इसे छोड़ दो। ICC men's test cricketer of the decade किसे मिला है? स्टीव स्मिथ को। ODI cricketer of the decade, decade मतलब 10 साल का, दशक का। ओडीआई क्रिकेटर जो है विराट कोहली को, तो दशक का 20 में मिलेगा। अब अगला कब मिलेगा? 2030 का। तो ये सेम ही डाटा रहेगा, कभी सोचो साल पहले का बता दिया। ICC women's ODI cricketer of the decade किसे मिला है? दशक का किसे मिला है भैया? एलसी पेरी को मिला है। मेंस T20 cricketer का राशिद खान को और वुमेन्स T20 cricketer का एलसी पेरी को। Men's associate cricketer of the decade मिला है काइल कोएट्जर को। नेक्स्ट भैया, नया 50 रुपए का नोट किस रंग का है? इस बार रंग पूछ लिया, पहली बार ये पूछा था साइन किसका होता है। रंग क्या है भैया इसका? Fluorescent blue. क्या है? Fluorescent blue. Note पर भी स्वच्छ भारत का लोगो बनाया हुआ है, याद रखना कि नोट के ऊपर स्वच्छ भारत का लोगो भी है और इसके पीछे हम्पी मंदिर का चित्र है। किसका? हम्पी मंदिर का। हम्पी के मंदिर का जो व्हील है उसका चित्र है, मंदिर का पूरा नहीं, व्हील का चित्र है। हम्पी मंदिर जो है भैया कर्नाटक के अंदर है और तुंगभद्र नदी के किनारे बना हुआ है। ठीक है, किस किनारे है? तुंगभद्र नदी के। ठीक है, चलिए, अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? आर्टिकल 21 किससे संबंधित है भैया? निजता का अधिकार है, राइट टू प्राइवेसी। ठीक है, right to life and privacy, निजता, जीवन और निजता का अधिकार है और किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त के जीवन और व्यवसायिक स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया, ये भी कहता है। नेक्स्ट, हरिहर और बुक्का ने किस वंश की स्थापना करी? याद रखना है जो साम्राज्य है ना, हम्पी बनवाया पूरा, इन्होंने साम्राज्य की शुरुआत जो है वो दो भाइयों ने, बाद में चलकर इस वंश के अंदर चार अलग अलग वंशों ने रूल करा है। ये जो टोटल का टोटल साम्राज्य है, अच्छा मध्यकालीन भारत का एकमात्र साम्राज्य है, 1336 से लेकर के 1646 तक चला है और इसके राजाओं ने 310 वर्षों तक भारत के ऊपर राज करा। वास्तविक नाम जो है वो कर्नाटक साम्राज्य भी है, इसका मतलब एक और नाम जो है वो कर्नाटक साम्राज्य भी है।
चीन की दीवार किसके द्वारा बनाई गई थी? चीन की जो दीवार है किसके द्वारा बनाई गई थी भैया? याद रखना कुई, इंग्लिश में QI कह देते हैं, यान यानी कि येन, और जो हो यानी कि जाओ, अंग्रेजी में बात करें तो जाओ राजाओं ने बनाई थी। और इसकी शुरुआत जो है वो ईसा पूर्व 5वीं शताब्दी में हो गई थी और भैया जो 16वीं शताब्दी तक चली बनने का काम। और बनवाने की कल्पना जो है चीन के पहले सम्राट किन she Huang ने करी थी। किसने? चीन के पहले सम्राट किन she Huang ने। झारखंड जनजातीय महोत्सव कब मनाया जाता है? ठीक है भैया, कब मनाया गया, या फिर याद रखना झारखंड जनजातीय महोत्सव जो है भैया झारखंड का ट्राइबल फेस्टिवल है और कार्यक्रम जो है रांची में मोरहाबादी मैदान में 9 और 10 अगस्त को आयोजित करा गया था। रांची के अंदर मोरहाबादी मैदान के अंदर आयोजित करा गया था और समारोह में नॉर्थ ईस्ट के कलाकारों ने भी भाग लिया था, ये इंपॉर्टेंट बात है। और इस दौरान जनजातीय जीवन की दर्शन की झलकियां दिखाई गई, यानी कि उनकी झांकियां दिखाई गई। झलकियां देने का मतलब झांकियां दिखाता है, इससे देशवासियों को रूबरू होंगे, जिससे देशवासी क्या होंगे भैया, जो आपका आदिवासियों का जीवन है, ट्राइबल्स का जीवन है, उससे रूबरू होंगे। कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? यानी कि जो कथकली डांस है ये कौन से राज्य से? अच्छा, डांस फॉर्म से, जितने भी डांस हैं भैया, डांस फॉर्म्स हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, उन्हें बजाने वाले हैं, इनसे एक आधा क्वेश्चन हर एग्जाम में, हर शिफ्ट में फंसेगा। रिवाइज करके जाना, याद करके, ये बता रहा हूँ। केरल के राजाओं के इतिहास के साथ भैया जो है कथकली नृत्य जुड़ा है, तो यानी कि केरल का इसका ओरिजिन है, केरल से इसका उदय संबंधित है। और यह महान नृत्य कला शैली 300 साल से भी अधिक पुरानी है और केरल के तटों के आसपास जो है इसका उदय हुआ है। इस शैली के साथ जो घराना जुड़े हैं भैया, लखनऊ घराना, जयपुर घराना और बनारस घराना इसी शैली के साथ जुड़े हुए हैं। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो भैया याद रखना तीसरा युद्ध जो है 1761 में हुआ था, ठीक है। और ये अहमद शाह अब्दाली जो है पानीपत वाली मूवी आई थी और जो मराठा थे इनके बीच में लड़ा गया था। दूसरा युद्ध जो है 1556 में हुआ था और ये अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। पहले युद्ध की बात करें तो ये भैया ये 1526 में बाबर और किसके बीच में हुआ था? इब्राहिम लोदी के बीच में, इब्राहिम लोदी के और बाबर के बीच में हुआ था। जीत किस किस की हुई है उसे ब्लैक कलर से अंडरलाइन करते हुए बताते चलते। पहले में बाबर की जीत हुई, दूसरे बाबर की जीत हुई और तीसरे अहमद शाह अब्दाली की जीत। याद रखना मराठों की दूसरे में हार, हेमू की दूसरे और लोदी की पहले में, इब्राहिम लोदी की। चलिए आगे चलते। बक्सर का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? जो बक्सर का युद्ध है भैया, बैटल ऑफ बक्सर कब लड़ा गया था? 1764 में लड़ा गया था, प्लासी के युद्ध के बाद लड़ा गया था। किसके बीच में लड़ा गया था भैया? तो याद रखना सबसे पहले तो ये 22 और 23 अक्टूबर को लड़ा गया है और जो है ये ईस्ट इंडिया कंपनी और की तरफ से तो हेक्टर मुनरो थे और दूसरी तरफ मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया है, जिसके अंदर भैया बंगाल के नवाब की सेना, अवध के नवाब की सेना, आसपास की और मुगल सम्राट की।
लेकिन इसमें जीत जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी की। मुनरो। बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेनाओं ने अंग्रेजों से लड़ाई करी थी और हार का सामना करा था। ठीक है जी। असहयोग आंदोलन किसके द्वारा शुरू करा गया था? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन के भैया हम आपका सहयोग नहीं करेंगे, तो हमारे प्यारे महात्मा गांधी, महात्मा जी ने करा था। ठीक है, महात्मा गांधी ने करा था। महात्मा गांधी के बारे में कुछ देख लो। 2 अक्टूबर 1869 पोरबंदर का जन्म है भैया। मृत्यु जो है वो 30 जनवरी 1948 की है, 78 वर्ष की आयु है। और इनकी क्या करी गई थी, क्या करी थी? गॉडसे ने करी थी। पति पत्नी, इनकी जो पत्नी है भैया, पति गलत, और पत्नी जो है इनकी वो कस्तूरबा गांधी है। माता पिता जो है वो करमचंद गांधी और पुतलीबाई है। ठीक है। सत्य के साथ मेरे प्रयोग की कहानी जो है ये इनकी क्या है भैया, ऑटोबायोग्राफी है, स्वयं जीवनी। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के INC, Indian National Congress, Indian National Congress की स्थापना कब हुई है? 1885 में हुई है। करी है एओ ह्यूम ने। ठीक है भैया, इसकी स्थापना हुई। तो इसके 43वें अध्यक्ष महात्मा गांधी रहे हैं। 1924 में इनका जो है वो कार्यकाल चला है। 1924 में अध्यक्ष रहे हैं किसके? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? संविधान के प्रारंभ के 2 वर्षों के भीतर और उसके बाद प्रत्येक 5 वर्ष की समाप्ति पर या पहले, समाप्ति पर या पहले एक वित्त आयोग के गठन पर यह संबंधित है। और इसके जो वो है आवश्यकता है वो कौन डिसाइड करेगा भैया? राष्ट्रपति डिसाइड करेगा कि कब गठन करना। 44वां संशोधन किस वर्ष में आया था? 1978 में आया था। इसमें था क्या क्या भैया? संपत्ति का जो अधिकार है इसे क्या करा गया था? मूल अधिकार के रूप से हटाकर केवल विधिक अधिकार बना दिया गया था। 300A में है। कौन से में है? 300A में है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को अधिक शक्तिशाली बनाया गया था, यानी कि इसको जो है वो अधिक शक्तिशाली बना दिया गया था आर्टिकल 21 को। नवरोज का त्यौहार किसके द्वारा प्रारंभ करा गया था? नवरोज का त्यौहार किसके द्वारा भैया? बलबन के द्वारा। किसके द्वारा? बलबन। ठीक है। इसका जो कार्यकाल है भैया, वो कार्यकाल मतलब कार्यकाल कह रहा हूँ, इसका जो राज है मैं वो 1266 से लेकर के 86 देखने को मिल जाता है। कुछ जगह इसे जो है वो 88 भी लिख देते हैं, कंफर्म नहीं है कुछ ये, लेकिन 66 से 86 का ही काल माना जाता है। और इसकी जो नीति थी वो नीति थी रक्त की और लोहे की। रक्त और लोहे की इसकी नीति भी पूछ लेता है कभी। ये भी पूछ लेता है कि चालीसा का दमन किसने करा? चालीसा का दमन किसने करा? चालीसा का दमन किसने कराया भैया? ये भी बलबन ने कराया। चालीसा क्या थी? 40 गुलामों का समूह थी। क्या थी?
40 गुलामों का समूह थी, ठीक है। और इसकी स्थापना जो है चालीसा की करी किसने थी? स्थापना करी थी इसकी इल्तुतमिश ने, ठीक है, इल्तुतमिश ने स्थापना करी थी। और यहीं से एक और याद रख लेना कि भैया जो रजिया सुल्तान है, रजिया सुल्तान हिंदुस्तान की पहली और आखिरी मुस्लिम महिला शासक हैं, ठीक है। कब से कब तक राज रहा है इनका? 1236 से लेकर के 40 तक राज रहा है। नवरोज जो है भैया इसका उत्सव बलबन ने शुरू करा था। नवरोज प्रकृति प्रेम का उत्सव है, प्रकृति के प्रति प्रेम का। नवरोज या नौरोज या नवरोज जो है ये ईरानी नववर्ष का नाम है। और भैया जिसे फारसी नया साल भी कहा जाता है, इसे फारसी नया साल भी कहा जाता है, ईरानियों का त्यौहार। नौवें सिख गुरु की हत्या किसने करवाई थी? नाइन्थ सिख गुरु की हत्या किसने करवाई थी भैया? मुगल बादशाह औरंगजेब ने करवाई थी। और पांचवें किसने करवाई थी? जहांगीर ने कराई थी, ठीक है। के आदेश पर हुई थी। गुरु तेग बहादुर जी का सिर कटवा दिया गया था चांदनी चौक के अंदर, और उसी जगह के ऊपर भैया गुरुद्वारा शीशगंज गुरुद्वारा साहिब बनाया गया है, ठीक है, गुरुद्वारा शीशगंज साहिब बनाया गया है, ठीक है। अच्छा नहीं ये, हाँ जी, गुरुद्वारा शीशगंज साहिब जो है इसी जगह पर स्थित है। चलिए अच्छा, इसका निर्माण की नींव जो है वो बघेल सिंह ने रखी थी 1783 में। किसने रखी थी गुरुद्वारा शीशगंज साहिब के निर्माण नींव? बघेल सिंह ने 1783 में। चलिए, महान खिलाड़ी पेले कौन से खेल से संबंधित है? पेले कौन से फुटबॉल से संबंधित? ब्राजील के खिलाड़ी हैं। और याद रखना ब्राजील जो है भैया, ब्राजील को फुटबॉल का आध्यात्मिक घर कहा जाता है, ठीक है। और इन्हें सर्वकालिक दौर का महान खिलाड़ी माना जाता है, आज तक का सबसे महान खिलाड़ी। जन्म जो है वो 23 अक्टूबर 1940 का है। कहाँ पर भैया? मिनास ब्राजील के अंदर जन्म है और मृत्यु 29 दिसंबर 2022 की है, ठीक है। हाल फिलहाल की मृत्यु है इसलिए आया है, करंट का क्वेश्चन है भी। महान फुटबॉलर खिलाड़ी मैराडोना किस देश से है? मैराडोना ये भी भैया पेले की लेवल के खिलाड़ी हैं, ये अर्जेंटीना से हैं। इनकी भी डेथ अभी हुई है भैया 2-1 साल पहले ही। डिएगो माराडोना, अच्छा जो इनका पूरा नाम है भैया डिएगो आर्मंडो माराडोना है। और 30 अक्टूबर 1960 का इनका जन्म है लानूस में, और 25 नवंबर 2020 ब्यूनस आयर्स के अंदर इनकी मृत्यु है। भारत की कुल सीमा लंबाई कितनी है भैया? भारत की कुल सीमा लंबाई पूछ रखी है। जमीन सीमाओं की लंबाई की बात करें तो 15,200 किलोमीटर के लगभग है भैया। 18 राज्यों प्लस यूनियन टेरिटरीज जो है, केंद्र शासित प्रदेश जो हैं, इनसे प्लस 92 जिलों से होकर गुजरती है इनके अंदर पड़ने। और भारत अपनी सीमा जो है वो 7 देशों के साथ लगाता है। और ये देश कौन कौन से हैं? बांग्लादेश, चीन, अफगानिस्तान, म्यांमार, भूटान, नेपाल और पाकिस्तान, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एड्स दिवस 2022 की थीम क्या थी? बताया था इक्वलाइज थी। ठीक है, इक्वलाइज क्या है? कॉल टू एक्शन है, समाज में फैले असमानताओं को दूर कर एड्स को जड़ से खत्म करने में मदद करने के लिए जरूरी कदम बढ़ाने पर जोर देती है इक्वलाइजर जो थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? ये भी अंग्रेजों का युद्ध है, यानी कि देख लो हिस्ट्री में से क्वेश्चन कौन कौन से आ रहे हैं। हिस्ट्री में से क्वेश्चन आ रहे हैं युद्ध से रिलेटेड, ठीक है। तो युद्ध मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट हो गए, सारे युद्ध याद करके चले जाना। और अगर युद्ध कहीं पर ना मिले एक जगह, हिंदुस्तान के इतिहास के सारे इंपॉर्टेंट युद्ध कहीं भी एक जगह ना मिले, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट मारो, एक वीडियो बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ी सी देर का काम है। सारे युद्ध हैं तैयार, कोई दिक्कत नहीं है। युद्ध की पीडीएफ बनाई हुई है, जब से जब तक युद्ध हुए, यानी कि वैदिक काल से लेकर के 1947, 1947 भी छोड़ो, बाद के हिंदुस्तान पाकिस्तान के भी ऐड कर देंगे, 2022 तक के सारे ऐड कर देंगे, और उसके बाद एक वीडियो बना देंगे, कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। प्लासी का युद्ध जो है भैया 1757 में लड़ा गया था, हिंदुस्तान के अंदर अंग्रेजों का पहला युद्ध था और 23 जून को लड़ा गया था। हुआ था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और उसकी सेना कौन लीड कर रहा था? रॉबर्ट क्लाइव, और बंगाल के नवाब की सेना के बीच हुआ था, ठीक है, सिराजुद्दौला के बीच में। कंपनी की सेना रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में और नवाब सिराजुद्दीन दौला को हरा दिया था, ठीक है, बंगाल के आखिरी नवाब है। इसके बाद मीर कासिम और मीर जफर को बनाया गया है, तो याद रखना भैया, अंग्रेजी से याद रखना, ट्रिक है। मीर, दोनों के नाम में मीर तो आता ही है, एक कासिम है, एक कौन है? हाँ जी, एक तो हो गए मीर कासिम। अब देखना, ध्यान देना, जो पहला वर्ड है, पहला वर्ड क्या आ रहा है? क्यू आ रहा है, और दूसरा वर्ड क्या आ रहा है? जफर आ रहा है। तो क्यू पहले आता है, जे पहले आता है, तो जे पहले आता है, तो मीर जफर को तो बनाया गया पहले और मीर कासिम को बनाया गया बाद में, ठीक है। उसके बाद दोबारा मीर कासिम को हटाया गया और मीर जफर को बना दिया गया। जिसके बाद क्या हुआ? 1764 का बक्सर का युद्ध, क्योंकि कासिम बुरा मान गया। चलो आगे, भारत की राजधानी दिल्ली किस वर्ष में बनी थी भैया? तो याद रखना 12 दिसंबर 1911 को हिंदुस्तान में दिल्ली दरबार का आयोजन करा गया था। किसका आयोजन करा गया था? दिल्ली दरबार का आयोजन करा गया था। जॉर्ज पंचम जो है वो हिंदुस्तान के राजा बने थे, और हिंदुस्तान मतलब पूरे इंग्लैंड के राजा बने, तो हिंदुस्तान के भी, तो जॉर्ज पंचम और उनकी पत्नी क्वीन मैरी हिंदुस्तान आए थे 1911 में। इनके स्वागत में 12 दिसंबर को दिल्ली दरबार लगा, और इसी दरबार के अंदर जो है भैया ये फैसला करा गया था कि कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली देश की राजधानी बनाई। और इस टाइम पर वाइसरॉय जो थे लॉर्ड हार्डिंग थे, और बाद में जो फैसला पूरा हुआ है ये 1 अप्रैल 1912 को हुआ है। तो यानी कि 1 अप्रैल 1912 को राजधानी शिफ्टिंग का काम हो गया था, और जो घोषणा है वो 12 दिसंबर 1911 की है। भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? अच्छा, इसी के साथ साथ भारत के सारे मंत्री इंपॉर्टेंट हो गए। वैसे कानून मंत्री तो बाबा साहब ही बन सकते हैं, भीमराव अंबेडकर, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, BR Ambedkar.
जब वो हैं तो उनसे बड़ा कानून मंत्री कौन बन सकता है। लेकिन और मंत्री भी देख लो। प्रथम जो स्पीकर थे लोकसभा के वो कौन थे भैया? Ganesh Vasudev Malvankar, GV Malvankar. Deputy speaker MA Ayyangar. प्रथम सभापति जो थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे राज्यसभा के, और राज्यसभा के प्रथम उपसभापति SV Krishnamurthy राय थे, राव सॉरी। भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और भारत के प्रथम कृषि मंत्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। भारत के प्रथम कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इसी के साथ साथ प्रथम रेल मंत्री जॉर्ज मथाई थे। प्रथम वित्त मंत्री RK Shanmukh Chetty थे। इनके ऊपर एक और क्वेश्चन भी आ रखा है, यानी कि मंत्री भी इंपॉर्टेंट है प्रथम। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद थे और प्रथम रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे। होम मिनिस्टर कौन थे भैया? सब आप जानते हो, उनकी स्टैचू ऑफ यूनिटी भी बनी हुई है, सरदार वल्लभ भाई। चलिए, IPL 2022 किसने जीता था? सबको पता होगा, गुजरात टाइटंस। ठीक है, कब बनी है टीम? 2021 में बनी है भैया। इसके कप्तान कौन थे? हार्दिक पांड्या। कोच क्रिस रे क्रिस्टिन थे, बैटिंग कोच थे भैया। ये जो लीग है IPL, इसकी पूरा नाम है इंडियन प्रीमियर लीग। लोकेशन क्या है? गुजरात। और भैया ओनर कौन है? CVC capital partners, जो गुजरात टाइटंस हैं इसके ओनर हैं टीम के, गुजरात टाइटंस। अकबर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था भैया? रॉल्फ फिंच था, एक अंग्रेज व्यापारी और यात्री था। और याद रखना ये हिंदुस्तान जमीन के रास्ते से आया था। 1585 में अकबर के दरबार का दौरा किया था और भैया इससे परमिशन मिल गई थी फैक्ट्री लगाने की, लेकिन तब तक अकबर निकल लिए, जब तक ये साहब सब कुछ, फिर जहाँ दौर में दोबारा परमिशन। चलिए दोस्तों, ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो इस पेपर में आए हैं। इसी से आप लोगों को अंदाजा भी लग गया होगा काफ़ी अच्छे से क्या क्या एग्जाम के अंदर आना है। तो इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और मिलते हैं कल की पूरी एनालिसिस में, पेपर खत्म हो।